नमस्कार दोस्तों भोजपुरी सुपरेश्टर पवन सिंग को अब गाली दिया जा रहा है लोग उनके मानबता पर सवाल उठा रहे हैं लोगों का काना है कि पवन सिंग अपने पावर का दुरुपयोग कर रहा है आज के इस वीडियो में हम अच्छे सर्जा करेंगे दरसल बतादू कि हाले में संतोस रेनु ने लाइब आकर के पवन सिंग के बारे में बहुत कुछ कहा उसने कहा कि मैं पवन सिंग को दिखा दूंगा वो जो कर रहा है सही नहीं कर रहा है दरसल बता दू कि पवन सिंग के बारे में आज के समय में बोजपुरी जगत में काफी बुराई हो रहा है और आज के समय में पवन सिंग को ना तो महलाएं पसंद कर रही है और इन सब बातों को तो चलो बगल करते हैं से बड़ी बात तो यह कि पवंद सिंग के चरित्र पर भी सवाल उठाया जा रहा है बताया जाता है कि पवंद सिंग जो कि अपनी दूसरी पत्नी को भी अब तालाक देना चाहता है हाली में आप लोगों ने सोशल मीडिया पर एक ख़बर सुना होगा कि पवंद सिंग जो कि ये केरियर जादे दिनों तक चलने वाला नहीं है हाले में संतोस रेनू ने कहा कि मैं जो पहले जेल गया था कईन कई मुझे लगता है कि उसमें भी पवन सिंग का यी हाथ था बता जाता है कि पवन सिंग जितने भी छोटे-छोटे कलाकार होते हैं उन सबों को परिशान किया करता है साती सात ये भी बता जाता है कि पवन सिंग अपने आपको बहुत बड़ा समझने लगा है पवन सिंग के बारे में बहुत सारे कलाकारों का ये भी काना है कि अब वो अपने चरितर को तो लेकर वरबाद होते ही जा रहे हैं लेकिन उसके बाब्जुद वो लोगों को भी वरवात करना चाहते हैं आपको बता दू कि पवं सिंग के बारे में लोगों के अंदर जिस तरह की गुस्सा है वो गुस्सा साई नहीं है कहण चाहिन कहीं पवं सिंग के अंदर कुछ नकुछ तो बुराई है लेकिन फिर भी मैं कहाना चाहूंगा कि बोजपुरी कालाकार जितने भी हैं, उन सबों की बिजिस तरह का मतभेद देखने को मिल रहा है, ये कहिन कहीं बोजपुरी जगत के लिए बहुत बुरी ख़बर है, मैं नहीं चाहता हूं कि किसी भी तरह से बोजपुरी एक्टर्स क बिच या फिर भोजपुरी सिंगर्स की बिच किसी भी तरह का मतभेद रहे, कहीं बोजपुरी जगत के जितने भी कालाकार है, उन लोगों को सांत होना चाहिए, और जिस तरह से आपस में एक दुसरे को ट्रोल कर रहे हैं, ये बिल्कुल बुरी ख़बर है भोजपुरी ज जाते हैं, वो तो बस घवंड में अकर के साथ बोलते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं पवन सिंग के लिए यही कहूंगा, कि पवन सिंग को अगर अपना केरियर बचाना है, तो कहिन कहीं उन्हें अपने मानवता को बाहर लाना होगा, कहिन कहीं उन्हें अपने पडिवार में ठीक होना होगा आज के समय में लोग पवन सिंग का विरोध इसलिए कर रहे हैं पवन सिंग को गाली इसलिए दे रहे हैं क्योंकि पवन सिंग के घर वाले भी अब उनका समर्थन नहीं कर रहे हैं तो लोगों का यह काना है कि यदि घर के लोग ही समर्थन नहीं कर रहे हैं, तो हम लोग कैसे समर्थन कर सकते हैं, तो बस अभी यही सब अपडेट आया है, वीडियो को लाइक करना, चेनल को सब्सक्राइब करना, और कमेंट में अपनी राय अवस्त लिखना, क्या पवन जो कर रहे हैं वो सही है या फिर गलत है कमेंट में वस से बताएं